वृन्दावन की एक अनन्य भक्त थी, नाम था उनका कांताबाई, जो कि बिहारी जी को वो लल्ला कहा करती थी। उन्हें वो बहुत लाड़ प्यार करती थी। एक दिन वो बिहारी जी के दर्शन करके लौट रही थी तो उन्होंने देखा लड्डू गोपाल की प्रतिमा बहुत ही प्यारी है। उनके मन में आया, क्यों ना मैं इसे ले लूँ। इतना सोचने के बाद उन्होंने laddugopal की प्रतिमा ले ली और फिर वो घर ले गई। कांताबाई की एक बेटी थी जिसकी पास के गाँव में शादी हो गई थी। कांताबाई घर में अकेली रहा करती थी, लेकिन गोपाली के आने से दो लोग हो गए थे। laddugopal की वो खूब सेवा लाड़ दुलार किया करती थी, जरा भी तकलीफ नहीं होने देती थी। एक दिन की बात है, कांताबाई अपने लल्ला को भोग लगाने के बाद लाड़ दुलार करने के बाद विश्राम करा दिया और खुद भी थोड़ी देर आराम करने लगी। तभी उन्हें जोर जोर से हिचकियाँ आने लगीं और वो इतनी बेचैन हो गई कि उन्हें कुछ भी नहीं सूझ रहा था और वो laddugopal के पास पहुँच गई और लल्ला से बोली, तुम मुझे याद कर रहे हो, शायद मेरा लल्ला डर तो नहीं गया, मैंने कमरे में अकेला छोड़ दिया तुम्हें। फिर लल्ला से मैं बोली, साथ में चलो बैठते हैं और राधे राधे रटते हैं। ऐसे वो लल्ला से बातें करने लगी। इतने में अचानक उनकी बेटी आ गई जिसका विवाह पास के गाँव में किया था। तब उनकी हिचकियाँ रुक गईं, तब वो अच्छा महसूस करने लग गईं। फिर उन्होंने सारा किस्सा बिटिया को बताया, कैसे कैसे मैं हिचकियों से बेचैन हो गई। लेकिन बिटिया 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 ने सारे सिर अपने ऊपर ले लिया। माँ, मैं तुम्हें याद कर रही थी, तभी तो मेरे आने से आपकी हिचकियाँ बंद हो गईं। कांताबाई ध्यान से सुनती रही और वो हैरान हो गई, ऐसा भी क्या होता है। तब बिटिया ने कहा, माँ ऐसा ही होता है, जब भी हम सच्चे मन से किसी को अपने को याद करते हैं तो अब ऐसा ही होता है। कांताबाई ने सोचा, मैं अपने लल्ला को तो हमेशा याद करती रहती हूँ, तो हाय मैं तो मेरा छोटा सा लल्ला हिचकियों से बेचैन हो जाता होगा। ऐसा वो पूरी रात सोचती रही। सुबह होने तक कांताबाई ने फैसला किया, अब ऐसा नहीं होगा, मैं जरा भी परेशान नहीं होने दूँगी। उसी दिन से कांताबाई ने ठाकुर जी को याद करना छोड़ दिया और अपने लल्ला को बिटिया को दे दिया सेवा के लिए। कांताबाई ने फिर एक पल भी लल्ला को याद नहीं किया और ऐसा करते करते हफ्ते बीत गए। जब उन्हें याद आती थी तब वो बिहारी जी के दर्शन करने चली जाती थी। और फिर एक दिन जब कांताबाई सो रही थी तभी बिहारी जी सपने में आते हैं और कांताबाई के पैर पकड़कर कहते हैं, मैया ओ मैया, और बिहारी जी रोने लगते हैं और कांताबाई फौरन जाग जाती है और कहती है, राधे राधे। फिर बोलती है, लल्ला मेरे प्रभु, आप तो अकेले भी नहीं मिल पाते हो, समाधि समाधि लगाकर निरंतर ध्यान करते हैं, फिर मुझ जैसी पापिन तुमसे तुझे याद करना भी छोड़ दिया।
उसे दर्शन करने कैसे आ गए? मैं समझ नहीं पाई। तब बिहारी जी ने मुस्कुराकर कहा, माँ आप बड़ी भोली हो। कोई जब मुझे याद करता है तो या तो उसका कोई वस्तु पाने का स्वार्थ होता है या फिर कोई साधु ही मुझे याद करता है तो उसका भी मुक्ति पाने का स्वार्थ होता है। लेकिन तुम तो धन्य हो माँ, जिसने ये सोचकर याद करना छोड़ दिया कि मेरा लल्ला मेरी याद करने से परेशान हो जाता है। तभी बिहारी जी ने ऐसा वरदान दिया कि माँ तुम्हारी श्रेष्ठ भक्तों में गिनती होगी। तब कांताबाई मिट्टी का शरीर छोड़कर लल्ला में लीन हो गई। भक्तों, भगवान तो भाव के भूखे हैं, ना कि तुम्हारे चढ़ावा और दिखावा के। खूब सच्चा प्रेम करिए लल्ला को। राधे राधे।